Assalamu alaikum student, I am your science teacher of class 7, today is Saturday and date is 28 March 2020, today we will discuss about unit number 4 that is living organisms and their environment and our topic is adaptation in animals, okay, दो तरह की animals होते हैं, एक होते हैं warm-blooded animals और एक होते हैं cold-blooded animals, जो warm-blooded animals होते हैं यह वो animals होते हैं जो कि अपने body का temperature जो है वो चेंज नहीं करते हैं स्राउंडिंग में चाहिए जैसे मरजी temperature हो, for example, जैसे इनसान है यह अपने body के temperature को इनका throw out दा यह 37 degree ही रहेगा, इससे कम और ज्यादा की condition नहीं है इसमें, ठीक है, फीवर हो जाता है इनसान को लेकिन उसको medicine देकर cure कर लिया जाता है, जिससे उनका temperature again 37 degree Celsius पर आ जाता है, ठी जो कि इनके body के अंदर एक खास mechanism होते हैं, जो कि इनके body के temperature को control रखते हैं, इसमें सबसे बड़ी example आ जाती है, mammals की और birds की, अब blubbers क्या होते हैं, blubbers एक ठीक layer होती है, जो कि present होती है, specially in polar bears में, polar bears क्या होते हैं, एक ठीक layer of fat होती है, जो कि इनको बचाती है, ठंड से और इनकी body को warm रखती है, ठीक है, अब आ जाते हैं, next cold blooded animals पे, cold blooded animals होते हैं, जिलकि बड़ी के temperature जो है, according to surrounding temperature शिफ्ट होता है, जैसे कि इसमें amphibians और reptiles आ जाते हैं, और जैसे कि आपने देखा होगा कि सर्दियों में बहुत जादा जो amphibians और reptiles हैं, वो हाइबर्नेट हो जाता है, या winter sleep में चले जाता है, क्योंकि वो इतने जादा सर्दी पर दाश नहीं करते हैं, जैसे ही गर्मी आती है, तो वो ब दो तरह की होती है, warm blooded और cool blooded और इन दोने के बारे में आज हमने पड़ा, उमीद है, आपको समझ आ गई होगी, बहुत बहुत शुक्रिया